हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज हम पुराने कपड़ों से एक बहुत ही प्यारी सी quilt बनाना सीखेंगे। तो किस तरह से मैं आज डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, आप वीडियो पूरा देख लीजिएगा, आपको वीडियो पसंद भी काफ़ी आएगा। तो छोटे छोटे कपड़े अगर आपके पास पड़े हैं या पुराने कपड़े पड़े हैं तो आज का ये वीडियो आपके काफ़ी काम आने वाला है। क्योंकि इसमें जैसे हम कोई सूट स्टिच करते हैं, उसमें से कोई कतरन बच जाती है, कोई कपड़े बच जाते हैं, उनका भी आज मैं यूज़ करने वाली हूँ और कुछ मेरे पुराने कपड़े हैं, उनका भी यूज़ करने वाली वाले हूँ। तो चलिए देर किस बात की वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए, इस तरह के कुछ कपड़े हैं मेरे पास, कुछ पुराने सूट के कपड़े हैं और कुछ जो कपड़े बचे होते हैं वो वाले हैं। तो इनका यूज़ करेंगे हम। पहले मैं इनको प्रेस कर लूँगी, प्रेस के साथ थोड़ा सीधा कर लूँगी और फिर इसमें ना हम एक पुराना जो मेरा एक जिसको खेस बोलते हैं ना, वो वाला है, उसका यूज़ करने वाली ही। इसमें आज हम कोई फोम वगैरह यूज़ नहीं करेंगे। पहले इसको ये देखिए इस तरह से सीधा कर लेती हूँ अच्छे से। कोई भी कपड़ा जो भी आप यूज़ करें उसमें उरेब नहीं होने चाहिए, एकदम से सीधा आपने कर लेना है। तो ये जो मैंने फैब्रिक लिया है, इसका हमने एक चौरस पीस कट करना है। तो आठ बाई आठ का मैं पूरा एक चौरस पीस जो है कट कर लेती हूँ। और जितने भी ये फैब्रिक मेरे पास पड़े हैं ना, आठ बाई आठ का मैं सारे पीसेस जो है कट कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से बराबर करके सारे पीस हमने कट कर लेने हैं। पूरे पीस जो हैं कलरफुल हम बहुत ही कलरफुल सी एक उल्टा आज हम बनाने वाले हैं। तो देखिए सारे पीसेस जितने मुझे चाहिए मैंने कट कर लिए हैं। तो चार कलर मैंने लिए हैं इसमें, जो कि ये देखिए अब किस तरह से इनको स्टिच करेंगे। देखिए पीसेस को जोड़ने के अलग अलग तरीके हैं। एक चौरस पीस से हम कई तरह के डिज़ाइन जो हैं बना सकते हैं, लेकिन आज जो ये डिज़ाइन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बिल्कुल इजी है। तो दो पीस हमने रखने हैं और ये देखिए स्केल लेके सेंटर में एक निशान लगाना है। तो जो हमने सेंटर में निशान लगाया है ना, इसके ऊपर हमने सिलाई नहीं लगानी है। एक सिलाई इसके इस साइड पे और एक सिलाई दूसरी साइड पे। तो इस तरह से हमने इसको स्टिच करना है। सेंटर में जो हमने निशान लगाया है ना, यहाँ पे सिलाई नहीं लगाएंगे, यहाँ से बाद में हम कटिंग करेंगे। तो एक साइड पे एक सिलाई मैंने लगा ली, सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेती हूँ। और फ्रेंड्स इस तरह के बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं, तो आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, सेंटर में से इसको कट कर देंगे। तो ये दो पीस हमने जोड़े थे ना, इसमें से देखिए हमारे चार पीस बन के रेडी, ओ सॉरी दो पीस बहुत ही प्यारे से बन के रेडी हो गए। ये देखिए इस तरह से। तो कई तरीके से हम इसको जोड़ सकते हैं, तो बहुत ही आसान तरीका है। आप देखिए दो पीस फिर से ऐसे लेंगे और सारे पीसेस को इसी तरह से मैं रेडी कर लूँगी।
यहाँ पे भी निशान लगा के और पूरे पीस हमने रेडी कर लेने हैं। तो जब सारे पीस तैयार हो जाएंगे ना, तो हमने इस पर प्रेस करनी है। प्रेस के साथ आपने इसको अच्छे से बिठाना है। अगर आप प्रेस नहीं करते तो आपका जो आपका जो प्रोजेक्ट है, आपकी जो quilte है ना, वो इतनी अच्छी नहीं बनेगी, उसमें झोल आएगा। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है, जब भी आप इस तरह के ब्लॉक्स बनाओगे तो आपने प्रेस साथ साथ में प्रेस करती जाना है ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। तो पहले मैं प्रेस कर लेती हूँ सारे। ये देखिए, इस तरह से सिलाइयों को बिठाते हुए हमने अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो ध्यान रखिए, प्रेस आपने ज़रूर करनी है, प्रेस के बिना आपकी फिनिशिंग जो है नहीं आएगी। तो देखिए सारे पीसेस जो हैं मैंने प्रेस कर लिए हैं। अब हमें बेस के लिए कपड़ा चाहिए। तो बेस के लिए जो कपड़ा है ना, वो मैं आपको दिखाती हूँ कैसा मैंने कपड़ा लिया है। अब देखो, किसी तरह से भी आप इसको रख सकते हैं, जैसा भी आप डिज़ाइन बनाना चाहते हो आप रख सकते हैं। अब इस तरह से देखिए, एक को उठाएंगे और यहाँ से मैं जोड़ लेती हूँ। ये देखिए, इस तरह से यहाँ से सिलाई लगा लूँगी और फिर दूसरा पीस उठाऊंगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए, एक मेरा इस तरह से रेडी हो गया। अब सेम इसी तरीके से एक एक को उठा के और सारे इस पर मैं सिलाइयाँ लगा के पूरा तैयार कर लेती हूँ। अब जो हमने ये देखिए तीन तीन जोड़ के ये पीस जो रेडी किया है ना, इस पर फिर से हमने प्रेस करनी है। प्रेस के साथ आपने अच्छे से सिलाइयों को बिठाना है। तो देखिए सारा पहले मैं प्रेस कर लेती हूँ, फिर आगे इसका जो बताती हूँ आपको कि किस तरह से हम इसको जोड़ेंगे। इसमें हम कोई फोम का यूज़ नहीं करेंगे। तो देखिए ये है मेरा एक, जैसे इसको खेस बोलते हैं हमारे यहाँ, तो ये काफ़ी ख़राब हो गया है, इसका मैं यूज़ करने वाली हूँ आज। आप देख सकते हैं कितना गंदा सा है ये। इसमें मैं ना ज़्यादातर प्रेस करती हूँ। तो ये देखिए, और कभी पेंटिंग का काम करती हूँ तो इस पर थोड़ा सा ये गंदा हो जाता है। तो ये देखिए, नीचे बिछाती हूँ ना जब भी कोई काम करती हूँ। ये देखिए इस तरह से रखेंगे। दो दो इंच मैंने साइड को छोड़ दिया और एक इंच जो है ऊपर को। अब यहाँ पे पिन लगा लेती हूँ। तो देखिए इसमें हम कोई फोम वगैरह नहीं डालेंगे, कोई भी आपके पास इस तरह का कपड़ा हो मोटा, उसको आप ले सकते हैं। अब एक पीस को मैंने जोड़ लिया। अब देखिए दूसरा पीस जो है, जिस तरह के अभी आप डिज़ाइन बनाना चाहते हो आप बना सकते हो। इस तरह से रखेंगे ये देखिए, और यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई मैंने लगा ली है। फिर से इसको इस तरह से पिन लगाते हुए हमने सेट करना है। इसमें कोई झोल नहीं आना चाहिए, इस बात का आपने ध्यान रखना है। अब अगला पीस लेंगे और उसको भी उल्टा करके रखते हुए ये देखिए इस तरह से इसको उल्टा करके रखा और यहाँ से सिलाई लगा ली। सेम इसी तरीके से पूरा मैं इसको भर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। पिन साथ साथ में आपने लगाते जाना है ताकि इसमें कोई झोल ना आए। तो जब भी आप quilt बनाओ उसका आपने ये ध्यान रखना है कि उसमें झोल नहीं आना चाहिए। तो देखिए सारे पीसेस को मैंने अटैच कर लिया है। ये देखिए, ये देखिए उल्टी साइड से कितना गंदा सा ही मेरा कपड़ा था, लेकिन इसको मैं पूरा नीचे से भी कवर करूँगी ताकि इसका पता नहीं चले कि बीच में हमने इसमें कौन सा कपड़ा डाला है। अब देखिए एक पुरानी कुर्ती थी मेरी, उसका मैंने कपड़ा कट कर लिया है। अब इसको देखो इस तरह से रखते हुए ना कवर करना है पूरा ये जो हमारा कपड़ा है नीचे बेस के लिए। कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं, पुरानी बेडशीट, पैंट का पीस और कोई भी जैसा भी आपके पास कोई कपड़ा पड़ा हो, लेकिन थोड़ा सा मोटा ही कपड़ा आपने यहाँ पे लेना है। तो इस तरह से उल्टा करके रखते हुए यहाँ से सिलाई लगा दूँगी और दूसरी साइड को टर्न कर दूँगी। ये देखिए इस साइड पे मैंने लगा लिया और सेम तरीके से दूसरी साइड पे भी। अब जो ये साइड वाले कोने हैं इन पे भी इसी तरह से मैं कपड़ा लेकर लगा लूँगी। तो ये देखिए ये कपड़े की मैं दो पट्टियाँ कट कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से उल्टा करके रखते हुए यहाँ से भी सिलाई लगा के और सीधी साइड को इस तरह और सिलाई लगा लूँगी टर्न करते हुए। तो चारों साइड पे देखिए मैंने कपड़ा लगा लिया है। अब जो ये बैक साइड का है ना, ये बहुत ही गंदा सा है, ये गंदा दिख रहा है। और इस स्केल के बारे में किसी ने पूछा था, तो ये स्केल जो है आ, ये मेरे बेटे का है। जब मेरा बेटा कॉलेज में पढ़ता था, इंजीनियरिंग कर रहा था, तो उसका है ये। तो इसका यूज़ मैं कर लेती हूँ, ये टूट गया है लेकिन मेरे ये काम आ जाता है। अब देखिए बैग के लिए ना मेरे पास एक कपड़ा पड़ा है, तो इस कपड़े से बैग में ये देखो इस तरह से रखते हुए बैग को हमने पूरा कवर करना है। जो हमने ये नीचे वाली साइड पर कपड़ा लगाया है ना, तो इसको इस तरह से कपड़े को बिछाते हुए पूरा अच्छे से बराबर करते हुए हमने इसको चारों साइड से स्टिच कर लेना है। तो ये मेरा कॉटन का दुपट्टा था, उसका मैंने यूज़ किया है। ये देखिए आप यहाँ पे कोई बेडशीट का यूज़ कर सकते हो, जो भी कपड़ा आपके पास पड़ा हो उस तरह का कपड़ा आप ले सकते हो। अब देखिए यहाँ पे हम पिन लगा लेंगे, पिन लगा के अच्छे से सिक्योर कर लेंगे, फिर चारों साइड से इसको स्टिच कर लेंगे। पिन आपने अच्छे से लगानी है ताकि इसमें कोई झोल वगैरह ना आए। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो जो हैं मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। अब चारों साइड से इसको स्टिच कर लेती हूँ। तो देखिए सिलाई मैंने लगा ली है, एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने कट कर लिया है।
तो देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमारी ये quilt जो है बनके रेडी हुई है। अब चारों साइड पे फिनिशिंग के लिए हमने पट्टी लगानी है। तो एक कपड़े की पट्टी मैंने कट कर ली है, ये देखिए। तो ये ढाई इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है। अब देखिए पट्टी को हमने उल्टी साइड से रखते हुए इस तरह से और यहाँ से सिलाई लगा लेनी है और सीधी साइड को टर्न करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो चलिए मशीन पे चलते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगाते हुए पट्टी को कंप्लीट करना है। एक साइड पे पट्टी लगा लेंगे, फिर अलग अलग चारों साइड पे मैं पट्टी को अटैच करूँगी। ये देखिए अब सीधी साइड को टर्न कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हमने ऊपर से टॉप स्टिच लगाना है। और ध्यान रहे जब भी आप ये पट्टी लगाते हो ना, पट्टी की चौड़ाई जो है एक बराबर आनी चाहिए और इसमें झोल नहीं आना चाहिए। तो इस तरह से आप बड़े साइज़ की quilt भी बना सकते हो, पूरे बेड के लिए, डबल बेड की या दीवान बेड की बना सकते हो। इसमें बहुत सारे कपड़ा कपड़े नहीं लगते हैं। जैसे भी आपके पास जैसे होता है ना, कई बार कोई पुराने सूट होते हैं, दुपट्टे होते हैं या बेड शीट होती है, तो उसका यूज़ करके आप इस तरह की quilt जो है घर पे बहुत ही इजीली बना सकते हो। अगर आप और भी कोई डिज़ाइन सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करना। और क्योंकि ये जो हम छोटे छोटे कपड़े जोड़ते हैं ना, इनको जोड़ने के बहुत सारे तरीके होते हैं। सिर्फ हमने चौरस पीस की कटिंग अगर हम करेंगे ना, जोड़ने के तरीके अलग अलग होते हैं, उसके साथ डिज़ाइनिंग अलग अलग तरीके से हम कर सकते हैं। अब देखिए इस साइड पे जहाँ पट्टी लगी है ना, उस साइड पे हमने कपड़े को ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है अंदर वाली साइड को। ये देखिए एक्स्ट्रा रखा है और अंदर वाली साइड को फोल्ड करते हुए फिर हमने सिलाई लगानी है। इसके साथ क्या होता है, कॉर्नर बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए अब आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से कोई धागे वगैरह नहीं निकलते और कॉर्नर जो है ना हमारा एकदम से परफेक्ट बनता है। एक बार फिर से देख लीजिए, ये देखो इस तरह से और इस तरह से, और इसी तरीके से हम इसको सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए कॉर्नर बहुत ही बढ़िया इसका बन गया है, एकदम से परफेक्ट। तो अगर आप बिगनर हो इसी तरह से आप कॉर्नर बनाइएगा। अगर आपको कॉर्नर बनाने में दिक्कत होती है तो अगर इस तरह से आप पट्टी लगाओगे तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए पट्टी हमने इस तरीके से लगानी है, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मैं आपको दिखा देती हूँ। पट्टी जो है हमारी बहुत ही बढ़िया लगी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो इसी तरह से मैं चारों साइड पे पट्टी को कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ।
धागे वगैरह जो है इसके फिनिश कर लेते हैं और ये हमारी बहुत ही प्यारी सी quilte जो है बन के रेडी हो गई है। और बिल्कुल फ्री में कोई हमने इसमें नया कपड़ा यूज़ नहीं किया है। जो भी हमारे पास जैसे कपड़े पड़े होते हैं घर में, उन्हीं का यूज़ करके हमने एक बहुत ही प्यारी सी ये quilte जो है बना के रेडी की है। तो देखिए हमने इसमें फोम का यूज़ नहीं किया है। आप कई बार मुझे कमेंट आता है कि जो फोम होती है वो वॉश करने के बाद ख़राब हो जाती है। तो फोम की जगह पे आप कोई मोटा कपड़ा ले लीजिए, कोई पैंट का पीस ले लीजिए, या जो भी कोई आपके पास मोटा कपड़ा, जीन का कपड़ा हो, उसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। तो मेरे पास ये जैसे एक हमारे यहाँ इसको खेस बोलते हैं ना, तो ये ख़राब हो गया था, इसका मैंने यूज़ किया है। अभी थोड़ा सा यूज़ किया है और भी काफ़ी सारी चीज़ें मैं इसकी बनाने वाली हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ये देखिए, तो देखिए बन गई हमारी बहुत ही प्यारी और कलरफुल सी ये quilte. तो देखिए बहुत ही अच्छे इसके कलर भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बने हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.